तुम अपना ना इतना टाइम वेस्ट कर रहे हो ना, तुमको ये चीज़ पता भी नहीं होगी। तुम्हें लगता होगा कि ये चीज़ नॉर्मल है, बहुत लोग करते हैं तो मैं भी करता हूँ यार। बट एक्चुअल में ये चीज़ तुम्हारा अटेंशन स्पैम खराब कर रही है, तुम्हारा दिमाग खराब कर रही है एंड टाइम तुम्हारा बहुत ज़्यादा वेस्ट कर रही है। तुमने ऑलरेडी गेस कर भी लिया होगा कि ये चीज़ क्या है। It is social media Instagram reels YouTube shorts TikTok TikTok तो चलो बैन हो गया है। बट टिकटॉक को रिप्लेस कर दिया ऑलरेडी यूट्यूब शॉर्ट्स ने रिप्लेस कर दिया एंड इंस्टाग्राम रील्स ने रिप्लेस कर दिया एंड भाई ये दो चीज़ ना काफ़ी है तुम्हारा पूरा साल बर्बाद करने के लिए। अभी साल की शुरुआत है तो बढ़िया होगा कि तुम सुधर जाओ। एंड देखो, ये सिर्फ़ मैं तुमको नहीं कह रहा, मैं अपने आप को भी कह रहा हूँ, क्योंकि मैं भी बहुत टाइम वेस्ट कर चुका हूँ इन चीज़ों पे, इन बकवास चीज़ों पे। एंड मेरे को इतना रिग्रेट होता है ना, तुम इतना टाइम वेस्ट करते हो फालतू चीज़ों में जो तुमको कुछ वैल्यू भी नहीं दे रही। भाई क्या फ़ायदा है उस चीज़ का? जितनी जल्दी तुम इस हैबिट को अपने लाइफ से निकालोगे ना, उतना बेहतर होगा तुम्हारे लिए। मैं तुमको अभी एक एक्शनेबल स्टेप बताऊँगा, अपना फ़ोन खोलो इंस्टाग्राम को डिलीट मारो। मैं तुमको बताऊँगा तुम्हें इंस्टाग्राम अपने फ़ोन में क्यों नहीं रखना चाहिए। अगर तुमको लगता है कि रखना चाहिए, अभी डिलीट मार दो। जब वीडियो खत्म होगी, तुम इंस्टाग्राम री इंस्टॉल कर लेना, मेरी वीडियो को डिसलाइक कर देना, कुछ भी करना। But let me explain myself bro video देखने के बाद तुम खुद डिसाइड कर सकते हो कि मैं इंस्टाग्राम रखूँ अपने फ़ोन में या नहीं। एंड अगर तुमको लगता है ना कि तुम इंस्टाग्राम पे अपना टाइम वेस्ट नहीं करते तो भाई तुम ये करो, तुम्हारे फ़ोन में एक स्क्रीन टाइम वाला विजिट होगा, उसको अपने होम पेज पे डालो एंड देखो एक्चुअल में तुम कितने घंटे स्पेंड करते हो इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब शॉर्ट्स पे। चार घंटे। भैंचोद बहुत ज़्यादा होता है चार घंटे। चार घंटे के लिए तुम अपने दिमाग को फालतू चीज़ें दिखा रहे हो जो तुमको याद भी नहीं रहेंगी। ऑब्वियसली तुम्हारा अटेंशन स्पैन गिरेगा ऑब्वियसली तुम्हारा दिमाग खराब होएगा यार। एंड ब्रो अगर तुम्हारा स्क्रीन टाइम भी इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब रील्स पे चार पाँच घंटे आ रहा है then I wouldn't be surprised क्योंकि ये कॉमन हो गया बहुत। चार पाँच घंटों के लिए तुम कुछ ढंग का नहीं कर रहे। एंड उसकी वजह से भाई तुम्हारा सर दर्द करता है। बट तुम उसको बोलते हो कि मैं इंस्टाग्राम चलाता हूँ रिलैक्स करने के लिए। भाई सबसे बड़ा झूठ, सबसे बड़ा डिल्यूशन है इंस्टाग्राम में यूज़ करता हूँ रिलैक्स करने के लिए। घंटा। मेरी एक मैथ्स की टीचर हुई करती थी, वो मेरे को बोलती थी कि तू इंस्टाग्राम चला लिया कर पढ़ने के बाद दो तीन घंटा रिलैक्स करने के लिए। भाई इतना बड़ा झूठ मैं सुन के हैरान हो गया। टीचर बोल रही है ये कि इंस्टाग्राम यूज़ करो रिलैक्स करने के लिए। मेरा तो भाई विश्वास उड़ गया फिर उस टीचर से ना। इंस्टाग्राम रिलैक्सिंग बिल्कुल नहीं है, बहुत खराब है तुम्हारे फोकस के लिए, तुम्हारे कॉन्सेंट्रेशन के लिए, तुम्हारी पढ़ाई के लिए, तुम्हारे काम के लिए, जो भी तुम करते हो ना अपनी लाइफ में। इंस्टाग्राम यूट्यूब पे स्क्रॉल करना, यूट्यूब शॉर्ट्स पे स्क्रॉल करना, इंस्टाग्राम रील्स पे स्क्रॉल करना, it is very bad for you. तुम्हारा टाइम वेस्ट करेगा, तुम्हारा दिमाग खराब करेगा, कुछ रिलैक्सेशन नहीं मिलता। जब भी मैं कोई लंबे समय के लिए स्क्रॉल करता हूँ ना, मेरे को लिटरली कुछ रिलैक्सेशन नहीं मिलता। ऊपर से मेरा सर दर्द बहुत हो जाता है। उल्टा मैं उसके बाद अगर कोई काम करने बैठूँगा ना, मेरा ध्यान बिल्कुल नहीं लगेगा, बिल्कुल भी नहीं। तुम्हारी फोकस की माँ बहन कर देता है ये, तुम्हारा कंसंट्रेशन नहीं लगता पढ़ाई में या फिर कोई भी चीज़ कर रहे हो तुम। फिर फ़ायदा क्या है इसको अपने फ़ोन में रखने का? अभी तुम्हें अच्छा लग रहा हो कि मैंने इंस्टाग्राम डिलीट मार दी, अब मैं इसको इंस्टॉल नहीं करूँगा, अब मेरा एडिक्शन हट गया। अगर अभी तुमने इंस्टाग्राम हटा भी दिया अपने फ़ोन से, क्या पता तुम उसको वापस डाउनलोड कर लो बाद में, एंड फिर वापस से स्क्रोलिंग पे लग जाओ, दो तीन घंटे स्क्रोल करने लग जाओ डेली, फिर दो तीन घंटे चार घंटे में बदल जाएंगे, चार घंटे छः घंटे बदल जाएंगे, तुम्हारा टाइम बर्बाद होते जाएगा। सो टू मेक श्योर कि तुम ऐसा ना करो, तुम्हें एक बाउंड्री सेट करनी पड़ेगी। अगर तुम्हारा इंस्टाग्राम का स्क्रीन टाइम रोज़ का चार पाँच घंटे आता है तो ऐसा मत करना, अपने फ़ोन से इंस्टाग्राम बिल्कुल हटा दो। अगर मान लो तुम लोगों से बात करते हो इंस्टाग्राम पे किसी से बात करनी है bro use it on Safari use it on Chrome या फिर अगर तुम पे लैपटॉप है पीसी उस पर यूज़ करो। उस पर तुम स्क्रोल नहीं करोगे, उस पर तुम एक्चुअल मैसेज करोगे लोगों को। एंड भाई कुछ ऐसे बंदे भी होते हैं जो लैपटॉप पे स्क्रोल करने लग जाते हैं। इंस्टाग्राम को तुम एडिक्शन की तरह कह सकते हो। भाई, अगर तुम उस चीज़ को रोज चार पाँच घंटे यूज़ कर रहे हो एडिक्शन ही तो है। हर रील से तुमको एक डोपामिन स्पाइक मिलता है। That is keeping you hooked up on that platform Instagram को ऐसे ही डिज़ाइन किया गया है कि तुम लंबे से लंबा टाइम उस ऐप पे स्पेंड करो। इन चीज़ों को तुम्हारा अटेंशन लेने के लिए तो डिज़ाइन कर रखा है। मेरे हिसाब से इंस्टाग्राम को बिल्कुल हटा दो बट अगर तुमसे नहीं हो पा रहा है ये, तुमको विड्रॉल सिम्टम्स आ रहे हैं तो भाई इंस्टाग्राम को क्रोम पे यूज़ करो सफारी से यूज़ करो या लैपटॉप पे यूज़ करो। इंप्रूवमेंट तो है ये ह्यूज इंप्रूवमेंट है। अगर तुम पे कोई भी एडिक्शन है, तुम उसको एक दो दिन में नहीं हटा सकते। That is selfish तुम्हारे पास वो एडिक्शन दो तीन साल से होगा एंड तुम एक्सपेक्ट करते हो अपने आप को कि मैं उसको दो तीन दिन में छोड़ दूँगा। नहीं हो पाएगा भाई। तुमको धीरे धीरे प्रोग्रेस बनाना पड़ेगा यार। यूट्यूब पे तुम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी देख सकते हो बट अब यूट्यूब भी डेस्परेट हो रहा है। जब भी मैं अपने फ़ोन पे यूट्यूब खोलता हूँ ना तो instead of opening my home page वो सीधा शॉर्ट्स खोल लेता है। तुमने भी ये नोटिस किया होगा, जब भी तुम अपना यूट्यूब खोलते हो अपने फ़ोन पे कभी कभी वो सीधा शॉर्ट्स पेज पे ले आता तुमको। एंड ब्रो मैं देख के ये ना लिटरली अनॉय हो गया बहुत। यूट्यूब को एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाओ जिससे तुम लॉन्ग फॉर्म कंटेंट देखो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखो पॉडकास्ट देखो। शॉर्ट फॉर्म कंटेंट तुम्हारा दिमाग खराब करेगा गारंटी है यार ये। अगर तुम बस ये प्लेज करते हो कि मैं शॉर्ट फॉर्म कंटेंट देखना बिल्कुल बंद कर दूँगा मैं यूट्यूब शॉर्ट्स नहीं देखूँगा, मैं इंस्टाग्राम रील्स नहीं देखूँगा। भाई मैं कह रहा हूँ, तुम इस साल बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस बनाओगे, क्योंकि आधे से ज़्यादा लोग तुम्हारे स्कूल में, तुम्हारे कॉलेज में इस चीज़ से एडिक्टेड है। वो इस चीज़ के बिना रह नहीं सकते यार। These things are made to grab your attention तो अगर तुम इस चीज़ को कंप्लीटली अवॉइड ही करोगे, तुम इस चीज़ को देखोगे नहीं। जैसे ही तुम अपने फ़ोन पे यूट्यूब खोलते हो यूट्यूब शॉर्ट्स आता है, तुम एकदम से हटा देते हो। इंस्टाग्राम तुम्हारे फ़ोन में है ही नहीं। भाई तुम डिस्ट्रैक्ट नहीं हो पाओगे। तुम जिस काम से यूट्यूब पे आए हो या जिस काम से इंस्टाग्राम पे आए हो, तुम वो काम करोगे एंड फिर उस ऐप को क्लोज कर दोगे। You will literally stand out from other people if you improve on this एक हफ़्ते के लिए अपने फ़ोन से यूट्यूब एंड इंस्टाग्राम बिल्कुल हटा दो एंड देखो कि तुमको कितनी इंप्रूवमेंट मिलती है। एक हफ़्ते से जब मैंने इसको यूज़ भी नहीं किया तो मेरा इतना टाइम बचने लगा, मेरा इतना एनर्जी बचने लगी, मैं सौ और काम कर सकता था। Just because I avoided this मेरी लिटरली मेमोरी इंप्रूव हुई थी। <laughs> अटेंशन स्पैम ठीक हुआ था, मैं अच्छा पढ़ने लगा था भाई। एंड कुछ दिनों बाद मैंने इंस्टाग्राम फिर से डाउनलोड कर दिया। रील्स पे फिर से एक दो घंटा वेस्ट करने लगा रोज़ का। ये छोटी सी चीज़ सोशल मीडिया जिस पे तुम आधा दो घंटा वेस्ट करते हो दिन का, ये तुम्हारे ओवरऑल लाइफ को बहुत इफ़ेक्ट कर रहा है। भाई अभी भी टाइम है, साल की शुरुआत है, इसको डिलीट करो। जितनी जल्दी तुम इस गंदी आदत से छुटकारा पाओगे ना, उतना बेहतर होगा तुम्हारे लिए। But yeah man that's for now thank you watching take care and take action.